Hello friends, welcome to crazy GkTrick. मैं गौरव एक बार फिर आप सभी के सामने। दोस्तों, हमारे LOGICAL Reasoning की सीरीज में हम हमारे नेक्स्ट चैप्टर Ranking पर आ चुके हैं। दोस्तों, इसके पहले हमने यहाँ पर हमारी सीरीज में टोटल 10 चैप्टर पढ़ चुके हैं। यदि किसी फ्रेंड ने इन वीडियो को नहीं देखा है या देखना चाहते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ पर आपको सभी वीडियो अवेलेबल हो जाएंगे। और दोस्तों, आपको यदि इन सभी चैप्टरों का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर चले जाइए, वहाँ पर आपको ऑप्शन में अवेलेबल हो जाएगा। क्लियर है? चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पर हम Ranking की। चलिए आइए इसे समझते हैं। देखिए, Ranking या इसे हिंदी में क्या कहा जाता है, क्रम व्यवस्थीकरण। क्रम व्यवस्थीकरण मतलब क्या है दोस्तों, उसके नाम से समझ में आ रहा है कि पर्टिकुलर किसी भी सीक्वेंस में अरेंज करना। अब किसे अरेंज करना, तो यहाँ पर हम पर्सन को अरेंज कर सकते हैं, यहाँ पर हम थिंग को अरेंज कर सकते हैं, यहाँ पर हम प्लेस को अरेंज कर सकते हैं। हमें जो भी अरेंज करने के लिए दिया जाएगा उन्हें उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से हम अरेंज कर देंगे। या पर्टिकुलर जिस भी सीक्वेंस में हमें क्रम को अरेंज करना है, सीक्वेंस अरेंज करना है, उसमें हम अरेंज कर देंगे। जैसे कि बात करते हैं दोस्तों हम नंबरों की, तो हमें दोस्तों सिलेक्शन के लिए कट ऑफ मार्क के ऊपर नंबर चाहिए। तो यहाँ पर भी क्या हो रही है, Ranking कि पर्टिकुलर कोई भी एग्जाम जो हुई है उसके जो भी कट ऑफ मार्क्स आए हैं, मान लीजिए 141 आए हैं, तो इसके ऊपर हमें नंबर चाहिए या फिर 141 चाहिए क्वालिफाइंग के लिए। क्लियर है? तो ये हो गए दोस्तों नंबरों की Ranking. या फिर दोस्तों आपने क्लास में देखा होगा स्कूल टाइम पे जिसके सबसे ज़्यादा नंबर आते थे या जिसकी फर्स्ट रैंक आती थी उसको क्या लिखते थे, ऊपर। फिर उसके बाद में सेकंड नंबर रैंक जिसके उससे कम नंबर होते थे, फिर उसी प्रकार से आगे बढ़ते जाता था। ठीक है, तो Ranking मतलब क्या, एक पर्टिकुलर किसी भी सीक्वेंस में अरेंज करना। जैसे कि अभी आईपीएल हुआ था दोस्तों, उसमें सबसे ज़्यादा पॉइंट किसके दोस्तों, मुंबई इंडियंस के। तो उसका नाम कहा था दोस्तों सबसे ऊपर, मुंबई इंडियंस। ठीक है, फिर उसके बाद में दिल्ली कैपिटल, फिर उसके बाद में बाकी सभी टीमें आती गई थी। तो यहाँ पर भी अरेंज किया है किसको, Ranking को, किसके हिसाब से, उनके पॉइंट के हिसाब से। तो Ranking मतलब क्या दोस्तों, पर्टिकुलर किसी भी सीक्वेंस में पर्सन, थिंग, प्लेस या किसी और चीज़ को अरेंज करना, टू अरेंज समथिंग। चलिए अब यहाँ पर हम देखते हैं दोस्तों Ranking को हम कितने पार्ट में पढ़ेंगे, दो पार्ट में। पहले पार्ट में पढ़ेंगे हम ऑर्डर और दूसरे पार्ट में पढ़ेंगे पोजीशन इन क्यू। अब दोस्तों ऑर्डर जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, तो आइए देखिए एग्जाम में कौन कौन से ऑर्डर पूछे जाते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। एग्जाम में पूछा जाता है आयु का ऑर्डर, भार का ऑर्डर, है ना, उसके बाद में आय, इनकम, कौन ज़्यादा कमाता है कौन कम कमाता है, किसका भार ज़्यादा है किसका भार कम है, किसकी उम्र ज़्यादा है किसकी उम्र कम है, ठीक है, किसके नंबर ज़्यादा है किसके नंबर कम आए, ये भी पूछा जाता है एग्जाम में। तो ये सभी दोस्तों क्या कहलाते हैं, ऑर्डर। और उसके बाद बारी आती है दोस्तों किसकी, पोजीशन इन क्यू की, मतलब पंक्ति में स्थान। इसे हिंदी में क्या कहा जाएगा, पंक्ति में स्थान।
आपने देखेंगे दोस्तों इसके क्वेश्चन पंक्ति में स्थान के, कोई व्यक्ति है जिसका दाएं से स्थान दसवां है, बाएं से स्थान बारहवां है, तो पंक्ति में कुल कितने लोग, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो हम करेंगे पार्ट टू में, मतलब पोजीशन इन क्यू में। तो आइए पहले हम डिस्कस करेंगे आप पार्ट वन पर, मतलब ऑर्डर पर। चलिए शुरू करते हैं ऑर्डर। देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास में एक क्वेश्चन दिया हुआ है। अब इसे अरेंज करने के दोस्तों बहुत सारे तरीके होते हैं और आपने देखे भी होंगे। बहुत से लोग साइन से पढ़ते हैं, ये वाले साइन से, बहुत से लोग लाइनों से पढ़ते हैं, ये लाइन छोटी ये लाइन बड़ी कर दी, ठीक है। यहाँ पर हम स्टैंडर्ड Ranking फॉलो करेंगे, मतलब कैसी, यहाँ पर जितने भी सीक्वेंस हमें दिए जाएंगे उसमें जिस व्यक्ति की एक्यूरेसी ज़्यादा होगी उसका नाम हम लिखेंगे ऊपर, और जिस व्यक्ति की एक्यूरेसी कम होगी उसका नाम लिखेंगे नीचे। क्लियर है, जैसा कि अधिकतर सभी जगह होता है, ठीक है। चलिए आइए देखिए कैसे एग्जाम्पल समझते हैं। जैसे पहला question, A B C D E, पांच लोग जिनमें प्रत्येक की अलग अलग उम्र है, पांच लोग हैं, सबकी क्या है, अलग अलग उम्र। फिर यहां से पढ़ते हैं, देखिए यहां पर हमें फर्स्ट पॉइंट दिया गया है, ए बी से बड़ा है परंतु सी से छोटा है। चलिए आइए इसे अरेंज करते हैं। तो देखिए हमने अभी यहां पर क्या पढ़ा था कि जो भी एक्यूरेसी में ज़्यादा होगा उसे ऊपर लिखेंगे, जो भी एक्यूरेसी में कम होगा उसे कहाँ लिखेंगे, नीचे। तो यहाँ पर पहला पॉइंट पढ़ के क्या समझ में आ रहा है कि ए जो है वह बी से बड़ा है। तो पहले इतना ही बना लेते हैं कि ए जो है वह बी से बड़ा है, तो बी के कहाँ बनेगा दोस्तों, ऊपर। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। परंतु सी से छोटा है, ए जो है वह बी से तो बड़ा है दोस्तों, परंतु सी से क्या है, छोटा है, तो सी के कहाँ बनेगा, नीचे। क्लियर है, जो बड़ा है उसको ऊपर लिखना है, जो छोटा है उसको नीचे लिखना है, सिंपल। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है डी सी से बड़ा है। अब डी फॉर डॉक्टर किससे बड़ा है दोस्तों, सी से, तो सी के कहाँ बन जाएगा, ऊपर साइड। क्लियर है, क्योंकि डी बड़ा है किससे, सी से। आगे बढ़े, परंतु ई से छोटा है। डी जो है वह सी से तो बड़ा है परंतु ई से क्या है दोस्तों, छोटा, तो डी कहाँ बनेगा, ई के नीचे। तो यहां पर देखिए ये पांचों पर्सन जम गए, A B C D E. Clear है। अब यहां पर दोस्तों क्रम में सबसे बड़ा कौन हो गया, ई, सबसे छोटा कौन हो गया, बी। यदि बात करें दूसरा बड़ा व्यक्ति कौन है तो डी है। यदि बात करें दूसरा छोटा व्यक्ति कौन है तो ए है। और सी से बड़े कितने लोग, दो लोग, सी से छोटे कितने लोग, दो लोग। आइए देखिए हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा है क्रम में सबसे बड़ा कौन है। तो देखिए क्रम में सबसे बड़ा कौन है दोस्तों, ई। तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा, ई। क्लियर है। और दूसरा क्या बोला है, क्रम में सबसे छोटा कौन है, तो इस पूरे सीक्वेंस में सबसे छोटा कौन दिख रहा है दोस्तों, बी। तो यहां पर हमारा सेकंड का आंसर क्या हो जाएगा, बी। ठीक है, बिल्कुल क्लियर है, सिंपल था। अभी दोस्तों हम यहाँ पर पहले बेसिक पढ़ रहे हैं, आपको बेसिक क्लियर हो जाएगा, फिर धीरे धीरे इसका लेवल हम बढ़ाते जाएंगे। वैसे इस चैप्टर में दोस्तों क्वेश्चन जो है वो इजी टू मॉडरेट ही आते हैं और आसानी से बन जाएंगे। एक बार आपको सीक्वेंस अरेंज करना बन गया, उसके बाद में आपको क्वेश्चन लगाना बिल्कुल ही आसान होगा। क्लियर है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलिए फ्रेंड्स देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। पांच मित्र महेश, करण, अभिषेक, ऋतिक, यश, सभी की अलग अलग लंबाई है। तो यहां पर हमें लंबाई का सीक्वेंस अरेंज करना है, मतलब जिसकी लंबाई ज्यादा होगी उसका नाम हम ऊपर लिखेंगे और जिसकी लंबाई कम होगी उसका नाम हम नीचे लिखेंगे। क्लियर है? चलिए आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं। पांच मित्रों में महेश करण से लंबा है परंतु यश से नहीं। पांच जो मित्र हैं दोस्तों उसमें महेश जो है वह करण से लंबा है। आइए इतना इतना अरेंज करते हैं। महेश जो है वह करण से लंबा है, तो महेश करण से क्या हो गया दोस्तों? लंबा। परंतु आगे क्या लिखा है? परंतु यश से नहीं। महेश जो है वह करण से तो लंबा है परंतु यश से नहीं, मतलब यश से क्या है? छोटा है। ठीक है कि आप आपके भाई से तो लंबे हो परंतु आपके पापा से नहीं, मतलब आपके भाई से लंबे हो परंतु पापा से नहीं। उसी प्रकार से महेश करण से तो लंबा है परंतु यश से नहीं। आगे बढ़ते हैं। ऋतिक यश से लंबा है परंतु अभिषेक से नहीं। ऋतिक जो है वह यश से लंबा है। अब ऋतिक यदि दोस्तों यश से लंबा है तो कहां बनेगा? यश के ऊपर साइड। कि ऋतिक जो है वह यश से तो लंबा है परंतु किससे नहीं दोस्तों? अभिषेक से नहीं। तो यहां पर कौन आ जाएगा दोस्तों? अभिषेक। क्लियर है? ऋतिक यश से लंबा हो गया परंतु अभिषेक से नहीं। तो ये बन गया हमारा पूरा सीक्वेंस। सबसे लंबा हो गया अभिषेक, फिर उससे छोटा ऋतिक, फिर उससे छोटा यश, फिर उससे छोटा महेश और सबसे छोटा कौन हो गया? करण। आइए सवाल पर देखते हैं। पहला सवाल है, क्रम में दूसरा लंबा व्यक्ति कौन है? तो देखिए दूसरा लंबा व्यक्ति पूछा है तो यहां पर दूसरा लंबा व्यक्ति कौन है दोस्तों? ऋतिक। तो पहले क्वेश्चन का आंसर दोस्तों क्या होगा? ऋतिक। क्लियर है? चलिए, और दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है? क्रम में सबसे छोटा कौन है? तो क्रम में सबसे छोटा दोस्तों कौन है? करण। दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? करण। क्लियर है? अरेंज करना आया? चलिए आइए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी सी डी ई पांच लोग जिनमें प्रत्येक की अलग अलग आय है। अब यहां पर दोस्तों इनकम का सीक्वेंस हमें दिया है, ठीक है, आय का जो है सीक्वेंस दिया है। अब जो ज्यादा कमाएगा दोस्तों हम उसे ऊपर लिखेंगे और जो कम कमाएगा उसका नाम कहाँ लिखेंगे? नीचे। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं। पहला पॉइंट है, बी ए और सी से ज्यादा कमाता है। अब दोस्तों यहां पर ध्यान दीजिएगा, पॉइंट घुमा के दिया है। बी जो है वह ए और सी से ज्यादा कमाता है। तो दोस्तों एक से ज्यादा कमाता है कि दोनों से? दोनों से ही ज्यादा कमाता है। देखिए इसे कैसे बनाएंगे, बी जो है वह ए ऑब्लिक सी दोनों से ही क्या कमाता है? ज्यादा कमाता है। अब यहां पर हमने इन दोनों को साथ में क्यों रखा है दोस्तों? क्योंकि पहले पॉइंट से हमें यह मालूम नहीं पड़ रहा कि ए ज्यादा कमाता है सी से या फिर सी ज्यादा कमाता है ए से, परंतु हमें केवल ये मालूम है कि बी जो है वह इन दोनों से ही ज्यादा कमाता है, इसलिए हमने कहा रख दिया इनको अभी साथ में। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है, डी केवल ई से कम कमाता है। डी जो है वह केवल ई से कम कमाता है। किन लोगों में? इन पांच लोगों में।
ठीक है, जैसे मैं यदि आपसे बोल दूं कि आप जो हैं वो आपके घर में केवल आपके पापा से ही कम कमाते हैं, और किसी से कम कमा रहे हैं क्या दोस्तों? नहीं, केवल किससे कम कमा रहे हैं? पापा से। ठीक है, तो फर्स्ट नंबर पे कौन हो जाएगा? पापा। सेकंड नंबर पे कौन हो जाएंगे? आप। क्लियर है? उसी प्रकार से यहां पर दोस्तों डी जो है वह केवल ई से कम कमाता है, तो क्या बन जाएगा सीक्वेंस? डी जो है वह केवल और केवल किससे कम कमाएगा? ई से। और किसी से कम कमाएगा क्या? नहीं, क्योंकि यहां पर क्या दिया गया है? केवल। केवल वाले पॉइंट को दोस्तों ध्यान से पढ़ें, यह पॉइंट उलझाता भी है और सुलझाता भी है, सिटिंग अरेंजमेंट में भी और Ranking में भी और पजल में भी। क्लियर है? चलिए, तो यहां पर बन गया सीक्वेंस। आगे और कोई पॉइंट दिया नहीं है। अब यहां पर दोस्तों ए और सी की जगह फिक्स नहीं हो पाई है, क्योंकि दोनों ही पॉइंट से हमें ए और सी की जगह मालूम नहीं पड़ पा रही है। ठीक है, अब यहां पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या पूछा है, क्रम में सबसे ज्यादा कौन कमाता है? तो यह तो बिल्कुल सिंपल है कि सबसे ज्यादा कौन कमा रहा है? ई। तो यहां पर पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ई। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, क्रम में सबसे कम कौन कमाता है। अब यहां पर यदि क्वेश्चन पूछा है कि क्रम में सबसे कम कौन कमाता है, तो आंसर क्या होगा दोस्तों? ए। आंसर क्या होगा? ए या सी, क्योंकि क्लियर नहीं है कि कौन ज्यादा कमा रहा है और कौन कम कमा रहा है ए और सी में। ठीक है, तो सबसे कम कमाने वाला कौन हो गया दोस्तों? ए या सी। अब यहां पर दोस्तों आपको मैं एक कंसेप्ट और सिखा रहा हूं, उसे भी ध्यान दीजिएगा। देखिए यहां पर यदि आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए या पूछ लिया जाए कि दूसरा व्यक्ति जो है कौन है जो कम कमाता है, दूसरा कम कमाने वाला व्यक्ति, जो दूसरा कम कमाने वाला व्यक्ति वह कौन है, तो उसका आंसर भी दोस्तों क्या होगा? ए या सी। ठीक है, सबसे कम कमा रहा है वो भी ए या सी, और दूसरा कम कमा रहा है वो भी क्या होगा दोस्तों? ए या सी। यहां पर बहुत से लोग गलती करते हैं, आइए देखिए कैसे ये आंसर कैसे आएगा। देखिए यहां पर हम इसके पॉसिबल सीक्वेंस बना लेते हैं, मतलब संभावित क्रम क्या क्या अरेंज हो सकता है। देखिए एक पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि ई डी बी। अब यहां पर मान लेते हैं हम कि ए ज्यादा कमाता है सी से, तो यदि ए ज्यादा कमाता है सी से तो सी के ऊपर ए बन जाएगा। ठीक है, और एक संभावना क्या हो सकती है? ई डी बी। अब मान लेते हैं हम जो सी है वह ज्यादा कमाता है किससे? ए से। दोस्तों केवल यही दो संभावनाएं हो सकती हैं इस सीक्वेंस की। तो यहां पर ध्यान दीजिए, नीचे दोस्तों कितने लोग हैं? दो लोग। तो इन्हें नीचे से कितनी सीट चाहिए पड़ेंगी? दो सीट। यदि हम इन्हें अलग अलग करेंगे तो तो इन दोनों में से कोई एक लास्ट सीट पे बैठेगा, जैसे कि यहां पर आइदर और लग रहा है, और सेकेंड लास्ट सीट पे भी इन दोनों में से कोई एक बैठेगा। नीचे दो लोग हैं तो दो सीट घेरेंगे, तो ध्यान रखेंगे सबसे कम कमाने वाला भी कौन होगा? ए या सी, और दूसरा कम कमाने वाला भी कौन होगा दोस्तों? ए या सी। ठीक है, इस चीज का आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
A B C D E F छह लोग जिनमें प्रत्येक की अलग अलग उम्र है। ठीक है, यहाँ पर भी हमें दोस्तों उम्र का सीक्वेंस जमाना है। जिसकी उम्र ज़्यादा होगी उसका नाम हम ऊपर लिखेंगे, जिसकी उम्र कम होगी हम उसका नाम नीचे लिखेंगे। चलिए आइए पढ़ते हैं। बी केवल ए से बड़ा है। इन छह लोगों में दोस्तों बी जो है वह केवल ए से बड़ा है। किससे बड़ा है? केवल ए से। और किसी से बड़ा रहेगा क्या? नहीं। तो यहाँ पर बी और ए की जगह हो गई फिक्स कि बी जो है वह केवल और केवल ए से बड़ा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है डी बी से बड़ा और सी से छोटा है। डी जो है वह बी से बड़ा और सी से छोटा है। आइए बनाते हैं। डी जो है वह बी से बड़ा है और सी से छोटा है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। सी ई से छोटा है। अब सी जो है वह ई से छोटा है, तो ई के कहाँ बनेगा? नीचे। लास्ट पॉइंट पढ़ते हैं। तीन लोग केवल एफ से बड़े हैं। मैं आपसे बोल दूं कि आपके घर में तीन लोग केवल आपसे बड़े हैं तो आपका नंबर दोस्तों कौन से नंबर पर आएगा? चौथे नंबर पर। कैसे? देखिए एक दो तीन, फिर यहां पर कौन आ जाएंगे? आप। क्योंकि क्या बोला है? तीन लोग केवल आपसे बड़े हैं, तो एक दो तीन, घर में तीन लोग जो हैं वो केवल और केवल आपसे बड़े हैं, तो आपका नंबर कौन से पर आ जाएगा? फोर्थ पर। तो यहां पर वही बात किसके लिए बोल रही है? एफ के लिए, कि तीन लोग जो हैं वह केवल एफ से बड़े हैं। तो एक दो तीन, यहां पर कौन आ जाएगा दोस्तों? एफ। एफ का नंबर कौन सा होगा? फोर्थ। क्लियर है? क्वेश्चन देख लेते हैं। क्रम में दूसरा बड़ा व्यक्ति कौन है? तो क्रम में दूसरा बड़ा व्यक्ति कौन है दोस्तों? सी। तो पहले का आंसर हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों? सी। और दूसरा, क्रम में दूसरा छोटा व्यक्ति कौन है, या क्रम में दूसरा छोटा कौन है? तो दूसरा छोटा कौन है दोस्तों? वह कौन है? बी। तो यहां पर आंसर क्या होगा? बी। पहले क्वेश्चन का आंसर सी, दूसरे का आंसर क्या होगा? बी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, वरुण लंबा है संजू से। आइए डायरेक्ट अरेंज करते हैं। वरुण जो है वह लंबा है किससे? संजू से। आगे बढ़ते हैं। विपुल लंबा है वरुण से। अब विपुल जो है वह लंबा किससे है? वरुण से। तो वरुण के कहां बन जाएगा? ऊपर साइड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कृष्णा उतना लंबा नहीं है जितना विपुल है। कृष्णा जो है वह उतना लंबा नहीं है जितना विपुल है, मतलब विपुल से कृष्णा क्या है? लंबाई में छोटा। आगे बढ़ते हैं। किंतु वरुण से लंबा है। कृष्णा जो है वह उतना लंबा नहीं है जितना कि विपुल है, परंतु या किंतु वरुण से लंबा है। कौन? कृष्णा। तो वरुण से लंबा और विपुल से छोटा है, मतलब इन दोनों के कहा जाएगा? मिड में। ठीक है, तो कृष्णा उतना लंबा नहीं है जितना कि विपुल है, परंतु वरुण से क्या है? लंबा। ठीक है, यहां पर क्या पूछा है दोस्तों हमसे? सबसे लंबा कौन है? तो यहां पर सबसे लंबा कौन है? सबसे हाइट ज्यादा किसकी है? विपुल की। तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। क्लियर है, समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है लक्ष्मी मीनू से आयु में बड़ी है। आइए बना लेते हैं। लक्ष्मी जो है वह बड़ी है किससे? मीनू से। ठीक है, तो यहां पर लिख लेते हैं मीनू। चलिए आगे बढ़ते हैं। लीला मीनू से बड़ी है लेकिन लक्ष्मी से छोटी है। अब लीला जो है वह मीनू से तो बड़ी है परंतु लक्ष्मी से क्या है? छोटी। तो यहां पर आ जाएगी लीला। ठीक है, लीला जो है वह मीनू से तो बड़ी है परंतु लक्ष्मी से क्या है? छोटी। आगे बढ़ते हैं। लता मीनू और हरि दोनों से छोटी है। अब यहां पर देखिए हमारे पास सीक्वेंस में मीनू है तो यहां पर हम लिख लेते हैं लता, क्योंकि लता जो है वह मीनू और हरि दोनों से छोटी है, मतलब हरि भी कहां बनेगी? इसके ऊपर। आइए आगे बढ़ते हैं। किंतु हरि मीनू से छोटी है। अब हरि जो है वह मीनू से भी क्या है? छोटी है, तो यहां पर हरि बन जाएंगी। तो यहां पर अब हो गया हमारा पूरा सीक्वेंस। देखिए एक बार चेक कर लीजिए, लक्ष्मी मीनू से आयु में बड़ी है तो देखिए लक्ष्मी बड़ी है किससे? मीनू से। आगे बढ़ते हैं, लीला मीनू से बड़ी है लेकिन लक्ष्मी से छोटी है, तो लीला मीनू से बड़ी हो गई परंतु लक्ष्मी से क्या हो गई? छोटी। और आगे देखते हैं, लता जो है वह मीनू और हरि दोनों से छोटी है, तो देखिए लता जो है वह मीनू और हरि दोनों से छोटी आ गई और किंतु हरि जो है वह मीनू से छोटी है, तो हरि जो है मीनू से छोटी है। तो यहाँ पर हमने ये कर लिया एक बार क्रॉस चेक। चलिए क्या पूछा है हमसे, सबसे छोटा कौन है? तो सबसे छोटा दोस्तों कौन है? लता। लगा दीजिए option, option D is right answer. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान से समझिएगा, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। ज्ञात कीजिए सबसे छोटा कौन है यदि, अब यहां पर हमें दिए गए हैं पॉइंट। पहला पॉइंट है दोस्तों, देखिए सुनीता जो है वह अनीता से लंबी है। आइए अरेंज करते हैं। सुनीता जो है वह अनीता से क्या है? लंबी है। ठीक है, तो ऊपर बन जाएगी। आगे बढ़ते हैं, अगला दिया गया है रीना चित्रा से लंबी है लेकिन भानु से छोटी है। अब यहां पर कभी नहीं बन रहा। आगे देखते हैं, अनीता चित्रा से छोटी है। अब अनीता जो है वह चित्रा से छोटी है, मतलब चित्रा ऊपर बनेगी किसके? अनीता के। अब वो यहाँ पर भी बन सकती है, यहाँ पर भी बन सकती है। आइए आगे पढ़ते हैं क्या दिया गया है। चित्रा सुनीता से लंबी है। हाँ, इस पॉइंट को हम जमा लेते हैं। देखिए दोस्तों, चित्रा किससे लंबी है? सुनीता से। तो सुनीता यहाँ पर है, तो यहाँ पर कौन आएगी दोस्तों? चित्रा। कि चित्रा जो है वो सुनीता से लंबी है। अब यहाँ पर हमें रीना वाला पॉइंट दिया गया है, इसे भी अरेंज करते हैं कि रीना जो है वह चित्रा से लंबी है, तो रीना जो है वह चित्रा से लंबी है परंतु भानु से क्या है? छोटी है। ठीक है, और अनीता चित्रा से क्या हो गई? छोटी। तो देखिए अनीता चित्रा से क्या हो गई? छोटी। तो यहां पर यह बन गया सीक्वेंस। क्लियर है? चलिए क्या पूछा था हमसे दोस्तों कि ज्ञात कीजिए सबसे छोटा कौन है। तो यहां पर सबसे छोटा कौन है दोस्तों? अनीता। ठीक है, तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा? Option B.
क्लियर है दोस्तों? तो जैसे जैसे दोस्तों आप इसके क्वेश्चन सॉल्व करते जाएंगे वैसे वैसे आपकी एक्यूरेसी इसमें बढ़ती जाएगी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पांच वस्तुएं ए, के, पी, आर और टी एक के ऊपर एक रखी गई हैं, परंतु जरूरी नहीं इसी क्रम में, मतलब जरूरी नहीं है कि इसी क्रम में रखी गई हो। आइए पढ़ते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों एक के ऊपर एक वस्तु रखी गई है, तो जो वस्तु ऊपर रखी गई है उसको ऊपर लिखेंगे, जो नीचे रखी गई है उसको नीचे रखेंगे। यहाँ पर हमें डायरेक्ट सीक्वेंस दिया गया है। चलिए देखिए यहाँ पर के तथा पी के मध्य केवल टी है। अब के और पी के मध्य टी है तो दोस्तों दो कंडीशन हो सकती हैं, के और पी के मध्य में टी ऐसा हो सकता है या फिर पी और के के मध्य में यहाँ पर टी ऐसा हो सकता है। ये दोनों ही कंडीशन में दोस्तों टी जो है वह के और पी के मध्य में होगा। पी जो है वह के के नीचे है, तो देखिए अब यहाँ पर दे दिया गया है पी जो है वह के के कहाँ है, नीचे। तो यहाँ पर देखिए ये सीक्वेंस सही होगा क्या? नहीं, क्योंकि यहाँ पर पी कहाँ हो गया दोस्तों, के के ऊपर। तो ये वाला सीक्वेंस हमारा कैसा होगा, सही, कि पी जो है वह के के कहाँ है, नीचे, और के और पी के भी मध्य में कौन है दोस्तों, टी। आगे बढ़ते हैं, आर पी के ठीक नीचे है, आर जो है वह पी के ठीक नीचे है, ठीक नीचे मतलब इसके तुरंत बाद में है, कौन, आर. आर जो है वह पी के ठीक नीचे है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों एक दो तीन चार जम गए, एक ही बचा है। आइए देखते क्या है, ए जो है वह टी से तीन स्थान नीचे है, तो टी से तीन स्थान नीचे, एक दो और तीन, यहाँ पर कौन आ जाएगा, ए। ए जो है वह टी से तीन स्थान नीचे आ गया। तो ये बन गया हमारा सीक्वेंस। क्या पूछा है दोस्तों हमसे, कौन सी वस्तु सबसे नीचे है। यहाँ पर कौन सी वस्तु सबसे नीचे है दोस्तों, ए। तो ऑप्शन कौन सा सही है दोस्तों, ऑप्शन डी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पांच वस्तुएं बल्ला, गेंद, पंखा, मेज तथा कुर्सी एक के ऊपर एक रखी गई हैं, परंतु जरूरी नहीं इसी क्रम में। चलिए यहां से पढ़ना है हमें, तो सीक्वेंस अरेंज होगा। पंखे से चार स्थान ऊपर बल्ला है, आइए अरेंज करते हैं। जो पंखा है उससे चार स्थान ऊपर, मतलब एक दो तीन, यहां पर कौन आ जाएगा दोस्तों, बल्ला। ठीक है, पंखे से चार स्थान ऊपर कौन है, बल्ला है। आगे बढ़ते हैं, गेंद और कुर्सी के बीच मेज है। अब देखिए कॉम्बिनेशन क्या जम सकता है कि गेंद और कुर्सी के बीच में क्या है, मेज। तो देखिए यहां पर गेंद आ सकती है, तो यहां पर कुर्सी जाएगी और यहां पर बीच में कौन आ जाएगी, मेज। ठीक है, और या फिर क्या हो सकता है कि यहां पर कुर्सी आ जाए, यहां पर गेंद आ जाए, तो बीच में क्या होगी, मेज। ये तो फिक्स है। आगे बढ़ते हैं, बल्ले के तीन स्थान नीचे कुर्सी है, तो बल्ले के तीन स्थान नीचे कुर्सी है मतलब एक दो तीन। यदि यहां पर दोस्तों कुर्सी है तो यहां पर कौन आ जाएगा, गेंद और यहाँ पर कौन आ जाएगी? मेज। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा सीक्वेंस हो गया कंप्लीट। पहले आएगा बल्ला, फिर आएगा गेंद, फिर आएगी मेज, फिर आएगी कुर्सी और फिर आएगा पंखा। चलिए आइए देखिए क्वेश्चन क्या पूछा है। तो क्वेश्चन हमसे पूछा है ऊपर से दूसरे स्थान पर कौन सी वस्तु है। तो ऊपर से दूसरे स्थान पर कौन सी वस्तु है दोस्तों? गेंद। कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन ए। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अच्छा क्वेश्चन है। पांच व्यक्ति ए बी सी डी और ई एक अखबार पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ने वाला व्यक्ति सी को अखबार दे देता है। तो दोस्तों यहां पर देखिए, जिस व्यक्ति ने भी पहले अखबार पढ़ा है उसने किसको अखबार दिया है? सी को। मतलब सी का नंबर कौन सा है? ऊपर से सेकंड। आगे बढ़ते हैं, जिस व्यक्ति ने अंत में अखबार पढ़ा था उसने अखबार ए से लिया था। ध्यान दीजिए यहां पर पॉइंट क्या दिया है, जिस व्यक्ति ने सबसे लास्ट में अखबार पढ़ा है उसने अखबार किससे लिया था? ए से। मतलब ए का नंबर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? सेकंड लास्ट। तो यहां पर देखिए हमें पांच व्यक्ति दिए गए हैं जिनमें से चार व्यक्ति आ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला है ई अखबार पढ़ने वाला पहला और अंतिम व्यक्ति नहीं था। तो देखिए ना तो ई पहले स्थान पर आएगा ना तो ई लास्ट स्थान पर आएगा, तो कहां पर आएगा? मिड में। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। बी और ए के बीच दो पाठक थे, मतलब बी और ए के बीच में कितने पढ़ने वाले हैं पेपर? दो व्यक्ति जो है वो पेपर पढ़ेंगे। किस किस के बीच में दोस्तों? बी और ए के बीच में। अब देखिए यहां पर जगह बची है ये वाली और ये वाली। अब यहां पर यदि मैं बी को रख दूं तो बी और ए के बीच में दो लोग होंगे क्या? नहीं। तो बी को कहां रखना होगा हमें? यहां पर। तो देखिए बी और ए के बीच में पढ़ने वाले कितने लोग हो गए? दो। ठीक है, तो बचा कुचा एक व्यक्ति कौन? डी। तो सबसे लास्ट में अखबार किसने पढ़ा दोस्तों? डी ने। आइए देखिए हमसे क्वेश्चन में कुछ यही पूछा है कि उस व्यक्ति को ज्ञात कीजिए जिसने सबसे अंत में अखबार पढ़ा था। तो सबसे अंत में अखबार किसने पढ़ा है दोस्तों? डी ने। समझ में आया दोस्तों? क्लियर है, बिल्कुल सिंपल था। Option C is right answer. तो दोस्तों आप इन क्वेश्चनों की जितनी प्रैक्टिस करते जाएंगे उतना आपके लिए ज़्यादा आसान होता जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों का परीक्षण कीजिए। अब यहाँ पर हमें कुछ पॉइंट दिए गए हैं, उन्हें अरेंज करना है और फिर बताना है कि सबसे अधिक अंक किसने प्राप्त किए। चलिए जमाते हैं। पहला पॉइंट हमें दिया है दोस्तों, रमा ने रानी से अधिक अंक प्राप्त किए। आइए इसे अरेंज करते हैं। जो रमा है उसने रानी से अधिक अंक प्राप्त किए, तो रानी का नाम नीचे आएगा और रमा का नाम कहाँ आएगा? ऊपर। नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं दोस्तों, रानी ने रत्ना से कम अंक प्राप्त किए। अब जो रानी है उसने रत्ना से कम अंक प्राप्त किए। अब यहां पर देखिए दोस्तों पॉसिबिलिटी क्या बनेगी कि रत्ना यहां पर भी आ सकती है, और रत्ना यहाँ पर भी आ सकती है, मतलब रमा के ऊपर भी बन सकती है और रमा के नीचे भी बन सकती है। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, रत्ना ने रमा से अधिक अंक प्राप्त किए। अब देखिए, अब यदि रत्ना ने रमा से अधिक अंक प्राप्त किए मतलब यहां पर आ जाएगी रत्ना। चलिए लास्ट पॉइंट पढ़ते हैं। लास्ट पॉइंट है, पद्मा ने रमा से अधिक किंतु रत्ना से कम अंक प्राप्त किए। पद्मा ने रमा से अधिक, रमा से अधिक किंतु रत्ना से कम, तो पद्मा जो है वह आ जाएगी इन दोनों के मध्य में कि पद्मा ने रमा से तो अधिक अंक प्राप्त किए परंतु रत्ना से कम अंक प्राप्त किए। क्लियर है? चलिए सबसे अधिक अंक प्राप्त किसने किए? तो देखिए सबसे अधिक अंक यहां पर किसने प्राप्त किए? रत्ना ने। यहां पर हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, एम एन क्यू आर चार लोग, चारों की अलग अलग उम्र है। चलिए तो यहां पर हमें एज का सीक्वेंस जमाना है, जिसकी एज ज्यादा होगी दोस्तों उसका नाम ऊपर और जिसकी एज कम होगी उसका नाम नीचे लिखेंगे। तो पहला पॉइंट हमें यहां पर दिया है एम आर से बड़ा है, तो बना लेते हैं एम जो है वह किससे दोस्तों? आर से बड़ा है, तो एम जो है वह आर से बड़ा है मतलब आर के ऊपर बन जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं, क्यू जो है वह आर तथा एन से छोटा है, तो एक से छोटा या दोनों से, तो क्यू जो है वह आर और एन दोनों से ही क्या होगा? छोटा। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास में सीक्वेंस में अभी आर है, तो क्यू को हम यहाँ लिख देते हैं और क्यू के ऊपर ही आर भी होगा और एन भी होगा। क्यों दोस्तों? क्योंकि क्यू जो है वह आर और एन दोनों से ही छोटा है। ठीक है, तो क्यू के ऊपर आर भी होगा और एन भी होगा। अब आइए देखिए एन यहाँ पर भी हो सकता है और यहाँ पर भी हो सकता है। पढ़ते हैं क्या दिया है, एन एम जितना बड़ा नहीं है, तो जो एन है वह एम जितना बड़ा नहीं है। इसे आप समझ सकते हैं कि नागपुर जो है वह महाराष्ट्र जितना बड़ा नहीं है, मतलब क्या है उससे छोटा। तो देखिए यदि मैं एन को यहां पर रखता हूं दोस्तों तब भी एन जो है वह एम जितना बड़ा नहीं है, और यदि यहां से हटा के यहां पर एन को रख देता हूं मैं तब भी एन जो है वह एम जितना बड़ा नहीं है। मतलब यहां पर एन की कितनी पोजीशन बन रही है दोस्तों? दो। यहां पर भी आ सकता है और यहां पर भी आ सकता है। तो यहां पर हमारा मेन सीक्वेंस दोस्तों क्या होगा? पहले होगा एम, फिर होगा आर ऑब्लिक एन और फिर होगा क्यू। तो यहां से दोस्तों आपको सीखने को क्या मिला, जिन भी दो पर्सन की जगह फिक्स नहीं होगी हम उनको कहाँ लिखेंगे? साथ में ऑब्लिक लगा के। क्लियर है ना? यहां पर भी एन आ सकता है और यहां पर भी एन आ सकता है। आइए मैं इसे आपको पॉसिबल सीक्वेंस से बता देता हूं। देखिए एक सीक्वेंस ये हो सकता है कि एम फिर आर फिर एन और फिर क्यू, और दूसरा सीक्वेंस हो सकता है दोस्तों एम फिर एन, फिर आर और फिर क्यू। ये दोनों ही सीक्वेंस हमारे तीनों पॉइंट को सेटिस्फाई करेंगे। देखिए पहला पॉइंट क्या है, एम आर से बड़ा है तो इसमें भी और इसमें भी। दूसरा पॉइंट है क्यू आर तथा एन से छोटा है, देखिए इसमें भी और इसमें भी। और तीसरा पॉइंट देखिए, देखिए एन जो है वह एम जितना बड़ा नहीं है, तो यहाँ पर भी एन जो है वह एम जितना बड़ा नहीं है और यहाँ पर भी जो एन है वह एम जितना बड़ा नहीं है। तो ऐसा क्यों हो रहा है दोस्तों? क्योंकि यहाँ पर एन का रिलेशन एम से तो दे दिया परंतु आर से नहीं दिया कि आर से छोटा है या आर से बड़ा है। एन जो है वह एम से तो छोटा है, नागपुर जो है वह महाराष्ट्र से तो छोटा है, परंतु यहाँ पर आर से रिलेशन दिया है क्या? नहीं, इसलिए क्या आएंगे दोनों ये साथ में। क्लियर है? तो हमारा मेन सीक्वेंस होगा ये वाला, और यदि पॉसिबल सीक्वेंस देखेंगे तो ये दोनों होंगे। आइए देखिए क्वेश्चन क्या पूछा है, क्रम में दूसरा बड़ा व्यक्ति कौन है? तो देखिए दूसरा बड़ा व्यक्ति कौन है, आर या एन, या यहां पर भी देखेंगे तो क्या होगा, आर या एन। क्लियर है? चलिए और अगला सवाल क्या दिया है, क्रम में दूसरा छोटा कौन है? तो क्रम में दूसरा छोटा कौन है तो वह भी कौन होगा दोस्तों, आर या एन। इस चीज का आप लोग ध्यान रखें। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है L M N O P Q छह लोग सभी की अलग अलग लंबाई है। अब यहां पर हमें हाइट दे रखी है, ठीक है, सभी की डिफरेंट हाइट है या लेंथ है। अब यहां पर हमें क्या दिया है, क्यू पी से लंबा है परंतु एल जितना नहीं। क्यू जो है वह दोस्तों पी से तो लंबा है परंतु एल जितना नहीं, मतलब क्यू पी से लंबा है परंतु एल जितना नहीं, मतलब एल से क्या है, छोटा। और सेकंड पॉइंट क्या दिया है, एम एन तथा ओ से लंबा है, तो इन दोनों से ही लंबा कौन है, एम, परंतु पी जितना नहीं। तो देखिए एम जो है वह एन तथा ओ, तथा मतलब क्या लगाना है दोस्तों, ऑब्लिक में, क्योंकि यहां पर हमें क्लियर नहीं है कि एन लंबा है ओ से या फिर ओ लंबा है एन से। तो एम एन तथा ओ से तो लंबा है परंतु पी जितना नहीं, मतलब पी से छोटा है। तो ये बन गया हमारा main sequence, L Q P M और N oblique O. N oblique O दोस्तों क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि यहां पर इन दोनों ही पॉइंट में ये फिक्स नहीं हो रहा है कि एन लंबा है ओ से या फिर ओ लंबा है एन से, इसलिए इन दोनों का रखेंगे दोस्तों साथ में। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, क्रम में सबसे लंबा व्यक्ति कौन है? तो क्रम में सबसे लंबा व्यक्ति दोस्तों कौन हो गया, एल। तो पहले का आंसर हमारा यहाँ पर क्या आ गया दोस्तों, एल। दूसरा देखते हैं, क्रम में दूसरा छोटा व्यक्ति कौन है? तो क्रम में दोस्तों दूसरा छोटा व्यक्ति कौन है, तो यहाँ पर आपका मन होगा एम को लगाने का, पर लगाना नहीं है क्योंकि ये गलत, ठीक है। दूसरा छोटा व्यक्ति कौन होगा दोस्तों, वह भी होगा कौन, एन या ओ। ये मैंने आपको एक बार पहले ही बताया है, यहां पर भी समझ लीजिए। सबसे छोटा व्यक्ति भी कौन है दोस्तों, एन या ओ, और यहां पर हमें से सवाल पूछा है दूसरा छोटा व्यक्ति कौन है, तो वह भी कौन होगा, एन या ओ।
देखिए इसकी दो संभावना बन सकती है, एल क्यू पी एम। यहां पर भी लिख लेते हैं एल क्यू पी और एम। अब पहली संभावना हम क्या करते हैं, एन लंबा है किससे, ओ से, तो एन ऊपर बन जाएगा, ओ नीचे बन जाएगा। और दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है दोस्तों, ओ लंबा है किससे, एन से, तो यहाँ पर ओ ऊपर आ जाएगा और एन नीचे आ जाएगा। यही दो संभावनाएं हो सकती हैं। तो यहाँ पर हमने इसे बना लिया है। तो देखिए नीचे से दोनों जगह पर लास्ट में और सेकंड लास्ट में कौन कौन हो सकते हैं, एन या ओ, एन या ओ। ठीक है दोस्तों, तो याद रखेंगे दोस्तों जब भी ऐसी सिचुएशन बनेगी तो सबसे छोटा व्यक्ति भी कौन होगा, इन दोनों में से कोई एक, और दूसरा छोटा व्यक्ति भी कौन होगा, इन दोनों में से कोई एक। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर शेखर सुनीता से चार साल बड़ा है। अब यहाँ पर हमें उम्र दे दी गई है ईयर में कि जो शेखर है वह सुनीता से चार साल बड़ा है। अब ऐसे क्वेश्चनों को दोस्तों सॉल्व करने के लिए आप क्या करेंगे, पर्टिकुलर किसी भी एक व्यक्ति की आप उम्र मान लेंगे दो डिजिट की, ताकि आप ऊपर भी घटा सके, नीचे भी घटा सके और ऊपर भी जोड़ सके, नीचे भी जोड़ सके। देखिए शेखर सुनीता से कितने साल बड़ा है, चार साल बड़ा है। तो मान लेते हैं कि सुनीता जो है वह कितने साल की हो गई, कोई भी आप ले लीजिए मान से, मान लीजिए बीस साल की है। ठीक है, तो सुनीता की उम्र यदि बीस साल है तो शेखर कितने साल बड़ा है इससे, चार साल। तो यहां पर कौन आएगा दोस्तों, शेखर। उम्र मानने से दोस्तों आपको ये सवाल सॉल्व करना ज्यादा आसान होगा। तो बीस, यहां पर कितना हो जाएगा ये चौबीस साल का। आगे बढ़ते हैं, सुनीता महिमा से पांच साल छोटी है। अब सुनीता जो है वह महिमा से कितने साल छोटी है दोस्तों, पांच साल। यदि शेखर चार साल बड़ा है किससे, सुनीता से, और सुनीता महिमा से पांच साल छोटी है, मतलब यहां पर महिमा की उम्र कितनी हो जाएगी दोस्तों, पच्चीस साल। क्लियर है? तो इससे पांच साल छोटी होगी कौन, सुनीता। सुनीता महिमा से पांच साल छोटी है, तो जब महिमा की उम्र पच्चीस साल होगी तब सुनीता की कितनी होगी, बीस साल। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, बिंदु महिमा से दो साल छोटी है। अब बिंदु जो है वह महिमा से दो साल छोटी है, तो देखिए महिमा से एक साल छोटा कौन है, शेखर। तो यहां पर कौन आएगी दोस्तों, बिंदु, और उसकी उम्र क्या होगी दोस्तों, ट्वेंटी थर्ड। क्लियर है? चलिए, तो बिंदु महिमा से कितने साल छोटी होगी दोस्तों, दो साल। आगे बढ़ते हैं, विक्रम बिंदु से चार साल बड़ा है। तो विक्रम जो है वह बिंदु से दोस्तों कितने साल बड़ा है, चार साल। तो बिंदु की उम्र यहाँ पर हमने कितनी ली है, तेईस। तो तेईस में चार जोड़ दीजिए, कितना जाएगा, सत्ताईस। मतलब यहाँ पर महिमा से भी ऊपर कौन बन जाएगा दोस्तों, विक्रम। क्लियर है, ट्वेंटी सेवन। तो दोस्तों यदि आप एज मान लेते हैं ऐसे सवालों में तो आपको सवाल को सॉल्व करना ज्यादा आसान होगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा सीक्वेंस बन गया, सबसे बड़ा कौन है, विक्रम, उससे छोटा कौन है, महिमा, उससे छोटा कौन है, शेखर, उससे छोटा कौन है, बिंदु, और सबसे छोटी कौन हो गई, सुनीता। क्लियर है? देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, क्रम में सबसे बड़ा कौन है, तो क्रम में सबसे बड़ा दोस्तों कौन है, विक्रम।
क्लियर? चलिए, और दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है, क्रम में सबसे छोटा कौन है? तो सबसे छोटा कौन है दोस्तों? सुनीता। तो यहाँ पर ऐसे क्वेश्चनों में यदि आप एज मान लेते हैं तो सवाल को सॉल्व करना ज्यादा आसान होगा। आइए इस टाइप का एक लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स, देखिए क्लास क्वेश्चन है, अमन, अनुज, चेतन, चेतना, मोहित, पांचों की अलग अलग उम्र है, सभी के अलग अलग एज है। पढ़ते हैं यहाँ से, अमन अनुज से 10 साल बड़ा है। दोस्तों यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, एज मान लेते हैं और उसके बाद में फिर सॉल्व करेंगे। तो अमन जो है वह अनुज से 10 साल बड़ा है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, अनुज की उम्र ले लेते हैं कितनी साल, वापस वही 20 साल, कि अनुज मान लेते हैं 20 साल का है, ठीक है। तो इससे 10 साल बड़ा कौन है दोस्तों, अमन। अमन अनुज से 10 साल बड़ा है, तो यहाँ पर कौन आएगा दोस्तों, अमन। यह कितने साल का हो जाएगा दोस्तों, 30 साल का, क्योंकि यहाँ पर इससे 10 साल बड़ा है अनुज से। आगे बढ़ते हैं, मोहित अमन से 5 साल छोटा है। अब मोहित जो है वह अमन से 5 साल छोटा है, तो इन दोनों के कहाँ जाएगा दोस्तों, मोहित मिड में, ठीक है। तो मोहित की उम्र क्या हो जाएगी दोस्तों, 25, 25 साल। आगे बढ़ते हैं, चेतना अनुज से 7 साल बड़ी है। अब चेतना जो है वह अनुज से कितने साल बड़ी है दोस्तों, 7 साल। तो देखिए यहाँ पर यहाँ ध्यान से देखें तो अनुज से 5 साल बड़ा कौन है दोस्तों, मोहित। और यहाँ पर हमें क्वेश्चन में क्या दिया है कि चेतना अनुज से कितने साल बड़ी है दोस्तों, 7 साल। मतलब यहाँ पर अमन और मोहित के बीच में यहाँ पर कौन आएगी, चेतना। और चेतना की दोस्तों उम्र क्या हो जाएगी, 27, 7 साल। अनुज से 7 साल बड़ी कौन है, चेतना। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक लास्ट पॉइंट बचा है, चेतन चेतना से 5 साल बड़ा है। अब जो चेतन है वह चेतना से कितने साल बड़ा है दोस्तों, 5 साल। तो देखिए यहाँ पर यदि ध्यान से देखें तो चेतना की उम्र कितनी होगी दोस्तों, 27 साल। 3 साल बड़ा कौन हो गया, अमन। परंतु यहाँ पर चेतन कितना बड़ा है, 5 साल। तो यहाँ पर अमन में 2 साल और ऐड करेंगे तब यहाँ पर कौन आएगा, चेतन। क्लियर है। तो यहाँ पर चेतन की उम्र क्या हो जाएगी, 32। तो चेतन जो है वह चेतना से कितने साल बड़ा हो गया, 5 साल। तो दोस्तों यहाँ पर हम किसी भी एक व्यक्ति की जब एज मान लेते हैं तो उससे इन क्वेश्चनों को सॉल्व करना क्या हो जाता है, ज्यादा आसान। तो ये बन गया हमारा सीक्वेंस। आइए क्वेश्चन क्या पूछा है देख लेते हैं। क्रम में दूसरा बड़ा व्यक्ति कौन है? देखिए क्रम में दूसरा बड़ा व्यक्ति कौन है, अमन। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, अमन। और दूसरा क्वेश्चन पूछा है हमसे, क्रम में दूसरा छोटा व्यक्ति कौन है? तो क्रम में दूसरा छोटा व्यक्ति कौन है दोस्तों, मोहित। क्लियर है। चलिए तो यहाँ पर यह हो गया हमारा सीक्वेंस कंप्लीट और हमारे दोनों आंसर आ गए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक था दोस्तों Ranking में हमारा पार्ट वन ऑर्डर। इसके हम अगले पार्ट में जब आएंगे तो पढ़ेंगे पोजीशन इन क्यू, मतलब पंक्ति में स्थान। दोस्तों मेरे द्वारा बताया गया यदि आपको ट्रिक क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बने रहिए मेरे साथ। मिलते हैं अगले पार्ट में पोजीशन इन क्यू के साथ में। ठीक है, तब तक के लिए जय हिंद।